नमस्कार दोस्तों आपका अपना ही चैनल विलेज किसान में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में आप देखेंगे यह जो देख रहे हैं कठल का पौध है जो की यह पौधा के लगाये हुए चार साल हो गया है और देख रहे हैं कि चार सालों में कितना बरा यह हो गया है और इसमें कठल जो है अभी नहीं लग रहा है वैसे ग्राफ्टिंग वाले जो कलम होता है उससे लगाया गया है तो दो कठल में लगाया था एक ये लगाया था और एक वहाँ देख रहे हैं केला के उस साइड जो है वहाँ पे लगा हुआ है ये कोया वाला कठल है और वो जो है कोफता वाला कठल है तो दोनों का जो होता है फ्रूटिंग अभी नहीं हुआ है चार साल हो गया है वैसे कलम तो इसको फटिकेशन मैं करूंगा और इसे जल्दी फ्रूट लेने के लिए कठल जल्दी लेने के लिए इसे फटिकेशन करेंगे और किस परकार से फटिकेशन किया जाता है वो पूरी प्रोसेस इस वीडियो में बताया गया है तो उस परकार से करके अगर आपके पास भी में यह जो है कि फ्रूटिंग इसमें सुरू हो जाएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों कठल में फटी केशन करने से एक फैदा आपको और भी मिल डालेंगे तो यह जो पोधा आप देख रहे हैं इसे को फर्टिकेशन करें जो होते हैं इसमें डालेंगे तो देख रहे हैं कि leash the हम ज़ बहूद सबसे पहले हम घास को देख रहे कि मैं कुदाली के सहारे इसको निकाल रहा हूँ तो ऐसे करके अगर आपके पेरों खास लगा हुआ है जरों में तो हटा सकते हैं और हटाने के बाद आप फटीकेशन करेंगे तो अच् Gen अच्छे से फटीकेशन होगा तो इस परकार से फटीकेशन करने के लिए आप गासो को खटा और हटा करके जैसे कि आपके पौधा जो होता है उसके दूरी से 4-5 फिट दूरी तक जो होता है कि जो घास होगा उसको आपको हटाना होगा और हटा करके इस परकार से जो देख रहे हैं वो बिल्कुल साफ कर लेना है ताकि घास का जो मात्रा होगा वो आपके पौधे के आसपास नहीं होना चाहिए फिर उसके बाद क्या करेंगे जैसे ये जो देख रहे हैं कि साफ अब हो गया है तो जो पौधा है यानि कि कठल का जो पौधा है उस पौधे से दो फीट की दूरी पर एक गोल सरकल में हम देख रहे हैं कि इस डंडे को दो फीट के जो जगा होता है वहाँ पर माप करके एक स और जो बाहर वाला हिसा होता है उसको हमें खुदाई करना है तो बाहर वाला हिसा हम दो फिट रखेंगे तो बाहर के हिसा जो होता है वो भी दो फिट माप लेते हैं जो सरकल हम दिये थे उस सरकल से एक दूसरा सरकल और बनाएंगे उससे बारा दो फिट हटा करके इस परकार से जोरेंगे जो बोड़े वाले सरकल देंगे तो चो को चो ciao को खोड़े करेंगे तो छोटे वाले जो सर्कल दिया था उस पर इस परकार से मरका जो लगाया था उसको चारो साइड से खुदाई कर लेंगे ताकी आपका पौधा जो होगा वो safe रहेगा और उसके 2 feet के दूरी तक जो होता है कि हम लोग खुदाई 1 feet गहरा में इसको करेंगे तो इस परकार्सों जो देख रहे हैं कि मैं खुदाई कर रहा हूं ऐसे खुदाई करके एक फिट गहरे में इसको खुदाई कर लेना है और दोस्तों इसमें देखते रहे कि अगर रूट निकलता है कोई मोटा सा रूट तो उसको ना कटे यानि अंगली के बराबर के कोई रूट निकलता है जरे निकलता है उसको ना कटे अगर पतला रूट हो जो मैं ये खाद लिया हूँ ये गोबर का सरा हुआ खाद है तो इस परकार से जो देख रहा है कि मैं खाद को भूर्भूरी बिल्कुल बना लिया हूँ तो ये खाद किस परकार से बनाया जाता है अगर ऐसा खाद आप बनाना चाहते हैं ये जो होता है बर्मी कमपोस्ट से भी पावरफुल खाद होता है तो इस खाद को बनाने के लिए किस परकार से बनाया जाता है इस वीडियो का डिस्क्रेशन में लिंक है वहां से जा करके द तो एक ही किटनासक मैं लूँगा एक को साड़ी कर देता हूं तो कार्वो फ्यूरान मैं लिया हूं तो कोई साभी अगर किटनासक आप दे रहे हैं तो एक किटनासक रखे तो मैं कार्वो फ्यूरान रख लिया हूं तो एक पोधा जो ऐसे कि यह चार साल का है तो मैं इसमें 25 30 – 30 gyram जो व्यद्व करेंगे और कर्वो फ्यूर्ण करने के जर से ले करके जो मीटी खुदाई किये हैं वहां तक इसको हम छीरक देंगे कुछ इस परकार से बारीक से हर जगह पर से इसको छीरकेंगे ताक से पहले इस मिट्टी में भी इसको मिला देंगे और देख रहे हैं कि यहां पर जो गरारे किट होता है यह जो देख रहे हैं इसे गरारे किट बोलते हैं आपके उधर इस किट को क्या बोलते हो कॉमेंट करके आप हमें जरूर बताए तो इस परकार के जो भी किट होगा वो न किलो खाद लिया था यह सरा हुआ गोबर के खाद है तो इस खाद को मैं डालूंगा इसमें और जो किसन भयों जो मैं खाद लिया हूं वह चार किलो खाद लिया हूं तो चार साल से उपर का जितने साल का पौधा होगा तो एक किलो खाद जो होगा आपको हर साल के हिसाब से ब हो देख रहा हैं कि खाद को मैं चारों तरफ से प्षाइला दिया हूं तो पहले मैं इसमें कीट नासा का चिरकाब क्या था। अब जो है कि हम खाद का सिरकाब कर रहे हैं उसके बाल जब इसको हम भर देंगे तो पोधे केलिए जितने भी पोशक्तत का जरूरी होता है जैसे नाइट्रोजन, फासफोरस, पोटेसियम, आइरन, सलफर, मैगनीज, सभी परकार के जो पोशक्तत होते हैं, वो इस खाद से पोधे को मिलेगी, तो चलिए देख रहे हैं कि मैं इसको जो होते हैं कि खाद को मैं सारे डाल दिया हूँ, अब इसको क्या करेंगे, कि जो कुदाल है उसको ले करके और इसको हम भराब करेंगे, उससे पहले इसमें देख रहे हैं कि नमी चेक किया हूँ, इस परकार से कर ले, तो मिटी जो है अभी लड़ू बन रहा है, तो इसमें नमी जो है अभी बरकरार है, अगर ये ड्राई यानि सुखा होता तो इसमें पानी की अवसक्ता परती तो पानी डाल करके और फिर मिटी का भड़ाव करते तो नमी इसमें अभी बरकरार है तो पानी नहीं डालेंगे चलिए इसको अब भड़ाव करते हैं तो भड़ाव इस परकार से एक साइड से मिटी गिराते जाना है द भराब करके और फिर जो मिटी आप भराब करते हैं उसको पैर से दवाना भी होता है ताकि जो आप फटीकेशन किये हैं उसका जो होगा कि दवाना बहुत ही जरूरी होता है ताकि जो जर होता है वहां तक ये ढंक से चिपक सके और पहुँच पाए जो मिटी है उसका नमी बन रहे ताकि जो पोधा होता है जर से जो पुसक्तत होता है लेने में उसको मदद होगी मिटी अगर टाइट होगा तो इसलिए इसको भड़ाव करके और पैर से दवाना बहुत ही जरूरी होता है तो किसान भेव दवाना आपको कहा है जहां पर आप गढ़ा खोदे होते हैं या यहां पर दवाना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि वहीं पर मिटी जो होता है वो हलका हो गया होता है इसलिए वहां पर ज्यादा मिटी रख करके और उपर से पैर से दवाते हैं तो नीचे का मिटी जो होगा वो सक्त होगा तो नीचे नमी का मात्रा जो होगा वो मेंटेन करके वो मीटी रखेगी और जब दवा करके बिल्कुल तयार हो जाता है इस परकार से दवा दवा करके जब तयार हो आता है और समतल हो जाता है एक समान जैसे की जमीन हो जाता है तब उसमें अगर सारा हुआ खर पतवार है तो उसको उपर से आप डाल देते हैं तो उसके नी किया हुआ जो प्रोसेस होता है वो पूरा हो गया होता है देर महिना के अंदर जो होते हैं जो पोधा होता है वो सभी प्रकार के पोशक्तत्व जो होता है वो लेना स्टार्ट कर देते हैं जैसी जैसी धीरे धीरे पोशक्तत्व जो होगा आपका पोधा लेने लएगा वैसे वैसे आपके पोधे का जो ब्रीधी होता है बढ़ने वाला ओभी होगा और इसमें फ्रूटिंग और फ्लाबरिंग का स्टार्टिंग हो जाता है जब फ्लाबरिंग और फ्रूटिंग होने लगता है इसमें फ्रूट जो होता है आना स्टार्ट हो जाता है तो देख रहे हैं इस परकार से उस पोधे में फ्रूट लग करके वो फिर आएगा, तो यह मैं किसी दूसरे पोधे का फ्रूट जो है वो आपको दिखा रहा हूँ, कि यह उदहरन के तरुपire आपको बताया हूँ, कि इस परकार से फ्रूट लगेगी आपके पोधे में.